हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स स्वागत है आपका हमारे चैनल Suman kitchen Hindi में। और फ्रेंड्स आज मैं बनाने वाली हूँ बेसन की पपड़ी। तो यानी कि अभी यानी कि शीतला माता पूजन आने वाला है और इसमें इसे बासोड़ा भी कहते हैं तो इस तरह से उसमें ये पकवान बनाए जाते हैं। तो इसको बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक कटोरी बेसन लिया है। बेसन आप मोटा या बारीक किसी भी तरह का ले सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक बड़े बर्तन के अंदर यहाँ पे इसमें मैंने बेसन को निकाल लिया है और बेसन को छान भी लिया अच्छे से। यहाँ पे थोड़ी सी अजवाइन ऐड कर रहे हैं, साथ ही ऐड करेंगे हाफ टेबल स्पून नमक। आप ले सकते हैं आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग जैसा नमक आप खाना पसंद करते हैं। थोड़े से यहाँ पे मैं half table spoon chilli flakes add कर रही हूँ लाल मिर्ची की जगह, ताकि इससे काफ़ी अच्छा कलर दिखेगा हमारे पपड़ी का, यानी कि बेसन की पपड़ी का। और थोड़ा सा यहाँ पे ऐड करेंगे मोन, यानी कि इसमें तेल ऐड करेंगे एक से दो चम्मच। और तेल ऐड करने के बाद में यहाँ पे इन सभी मसालों को अच्छे से बेसन में मिक्स कर लेंगे, ताकि इसमें जितने भी मसाले हैं अच्छे से मिक्स हो जाएं। और यहाँ पे मिक्स करने के बाद में इसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके आटा बना के तैयार कर लेंगे। तो आप जब भी अगर आटा लगाते हैं तो आटा लगाते समय ये ज़रूर ध्यान रखना है आपको कि आटा बिल्कुल आपको टाइट लगाना है। जिस तरह से पूड़ी का आटा लगाते हैं उसी तरह से आपको बिल्कुल टाइट आटा लगाना है। इससे आपकी जो बेसन की पपड़ी है ना, नमकीन वाली, बहुत टेस्टी बनेगी खाने में। और यहाँ पे देखिए मैंने आटा लगा के तैयार कर लिया है। और ये जो बेसन की पपड़ी होती है ना, ये काफ़ी टेस्टी लगती है खाने के अंदर, मगर आपको आटे को बिल्कुल टाइट लगाना है। थोड़ी सी इसमें लगेगी मेहनत। यहाँ पे देखिए दो हिस्से कर लेंगे अभी इस आटे के हम, और एक हिस्से को अच्छे से मैश कर लेंगे चकले पे, हाथ पे भी इस तरह से रब करते हुए इसको अच्छे से मैश कर लेंगे। बिल्कुल भी क्रैक नहीं होने चाहिए इसमें, और बिल्कुल भी इसके अंदर लचीलापन नहीं होना चाहिए, बिल्कुल टाइट रखना है आपको आटे को। ये इसमें आप विशेष ध्यान रखें रेसिपी को बनाते समय। यहाँ पे अभी मैंने इसको गोल गोल करके अच्छे से लोई बना के तैयार कर ली है। और ये देखिए बिल्कुल भी क्रैक नहीं है इसके अंदर। साइड में दबा देते हैं, थोड़ा सा इसको प्रेस कर देते हैं उंगलियों से। और प्रेस करने के बाद में यहाँ पे इसको बेलन से हम हल्के हाथ से बेल लेंगे। बेलते समय थोड़ी सी मेहनत लगेगी क्योंकि आटा काफ़ी टाइट है और इसको हमें बिल्कुल चकले का जो आकार है उतने तक इसको बेलना है, हमें रोटी जितना नहीं बेलना है। तो ये देखिए जितना चकला है उतना मैंने इसको अच्छे से बेल लिया है। और जितनी पतली होती है बेसन की नमकीन पपड़ी उतनी ही टेस्टी लगती है खाने में। तो यहाँ पे अभी देखिए बेलने के बाद में मैंने यहाँ पे गिलास लिया है और जो गिलास है इसकी जो किनौर है ये काफ़ी तीखी है, यानी कि अच्छे से कटिंग हो जाएगी। आपके पास कटोरी है या और भी कुछ है तो उससे आप कटिंग कर सकते हैं, मगर बिल्कुल एक साइज़ में कटिंग होना चाहिए। और अगर इस किसी भी तरह का सांचा है तो उससे भी आप अलग डिज़ाइन में कटिंग कर सकते हैं। मैं यहाँ पे गिलास की सहायता से गोल शेप में कटिंग कर रही हूँ। और यहाँ पे अभी इसकी कटिंग करने के बाद में इनको इसमें से हम निकाल लेंगे। तो निकालने के लिए यहाँ पे इसको साइड से इस तरह से उठाएंगे तो ये देखिए जो कटिंग करा हुआ है वो तो पूरा हाथ में इस तरह से आ जाएगा और जो गोल पीस है कटिंग करे हुए वो चकले पे ही रह जाएंगे। और ये देखिए यहाँ पे ये मैंने निकाल लिए हैं और ये देखिए बिल्कुल ना तो ज़्यादा मोटी है ना ही ज़्यादा पतली है। और यहाँ पे इसी तरह से हम जितनी सारी बन सकती है, जितना आटा है उतनी बना लेंगे। और ये चक्कू से इस पर डॉट डॉट के निशान लगा देंगे ताकि इससे जो besankinamkeenpapdi है वो बहुत ही इस क्रंची भी बनेगी और खाने में सॉफ्ट भी लगेगी। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से सब पे मैंने लगा लिए हैं और इसी तरह से सारे बना के मैंने तैयार कर लिए हैं और सारे ही बना के तैयार हम कर लेंगे इसी तरह से। और यहाँ पे एक तरफ से ही आपको इस तरह से डॉट लगाने हैं, दूसरी तरफ से नहीं लगाने हैं, क्योंकि एक तरफ से लगा देंगे तो हल्के से पीछे की तरफ आ जाएंगी और काफ़ी अच्छी लगेगी डिज़ाइन दिखने में भी और खाने में भी। तो यहाँ पे देखिए अभी इनको हल्का सा सुखा लेंगे हम। तो यहाँ पे मैंने इनको देखिए आधा घंटे से पौन घंटे करीब पंखे की हवा में कपड़े, सूती कपड़े पे रख के अच्छे से सुखा लिया था। आप चाहे तो थाली के अंदर भी रख के सुखा सकते हैं। और ये काफ़ी अच्छे से सूख चुकी है, ज़्यादा भी हमें नहीं सुखाना है इनको, एक दिन तक के रख लिए। यहाँ पे अभी गैस पे रख दी कढ़ाई, इसमें हमने तेल गरम करने चढ़ा दिया है क्योंकि हमें अब इनको फ्राई करना है। तो फ्राई करने के लिए भी बस चेक कर लेते हैं, तेल हमारा गर्म हो चुका है। तो अभी मैंने इसके अंदर आठ से दस पीस ऐड कर दिए और इनको अभी हम फ्राई कर लेंगे। तो जल्दी से फ्राई हो जाएंगे ये, ज़्यादा हमको इसका कलर चेंज नहीं करना है क्योंकि हमने ज़्यादा मोटी नहीं बनाई है और जितनी पतली होती है उतनी ही ये क्रंची बनती है, उतनी ही सॉफ्ट बनती है खाने में। और ये देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है और थोड़ा सा बहुत ही बढ़िया कलर आया है। तो अभी इसको हम यहाँ पे निकाल लेते हैं और बाकी जो पपड़ी हमने बना के रखी है उसको भी हम इसी तरह से इसमें ऐड करके फ्राई कर लेंगे। ये देखिए अभी इसमें रखी हुई है परात में, तो इनको भी फ्राई कर लेते हैं इसके अंदर। तो यहाँ पे ऐड कर देंगे बाकी बची हुई besankinamkeenpapdi. और ये यहाँ पे अभी शीतला माता आने वाली है, तो राजस्थान के अंदर ये बहुत ही बनाई जाती है और साल भर तक इसको स्टोर करके भी रखते हैं, खा सकते हैं इसको। और ये इस तरह से राजस्थान में काफ़ी ज़्यादा फेमस है क्योंकि बासोड़ा जो होता है शीतला माता पे बनाया जाता है, एक दिन पहले बनाया जाता है, दूसरे दिन माता को पूज के इसका भोग लगा के फिर खाया जाता है। तो फ्रेंड्स आपको कमेंट्स और कमेंट्स करके ज़रूर बताना है कि आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी है।